SawaiMadhopur के बौली में कथित बजरी लीज ठेकाकर्मी और बजरी चालकों के बीच तनाव के लगातार मामले सामने आ रहे हैं। अब एक गुटिया तनाव में महिला और एक पुलिसकर्मी बाल बाल बचे हैं। ग्रामीणों के अनुसार कथित ठेकाकर्मी वाहनों से आए और कुछ ट्रैक्टर ट्रॉलियों को जब्त करवाने की नीयत से खुद परिवहन कर ले जाने लगे। इसी दौरान एक ट्रैक्टर ट्रॉली ने सड़क पर खड़ी मोटरसाइकिल को टक्कर मार दी, जिससे वो तकरीबन 10 फीट दूर जाकर ट्रैक्टर ट्रॉली के नीचे जा फंसी। इस दौरान एक पुलिसकर्मी और एक महिला बाल बाल बच गए। एसएचओ किशन मीणा मैं जाब्ते मौके पर पहुंचे और मोटरसाइकिल को क्रेन की सहायता से निकलवाया गया। मौके पर मौजूद ग्रामीणों ने ठेका कर्मियों के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है। तो बजरी परिवहन करते हुए ट्रैक्टर चालक की यहां पर एक बार फिर से लापरवाही सामने आई। हादसे में बाल बाल एक पुलिसकर्मी और एक महिला बचे हैं। ग्रामीणों ने ठेका कर्मियों के खिलाफ कार्रवाई की मांग को तेज अब कर दिया है। और बजरी लीज ठेकाकर्मी और वाहन चालकों के बीच जो तनाव है, इसकी जानकारी बार बार सामने आती है। बजरी परिवहन करते हुए एक ट्रक ने बाइक को टक्कर मारी। इस हादसे में बाल बाल एक पुलिसकर्मी और एक महिला का बचना बताया जा रहा है। SawaiMadhopur के बौली से खबर आपको बता रहे हैं। बजरी लीज ठेकाकर्मियों और वाहन चालकों के बीच आए दिन यहां तनाव की खबरें सामने आती है। ऐसा ही एक वाकया यहां बजरी परिवहन करते हुए ट्रैक्टर ने एक बाइक को टक्कर मार दी। आपको बता दें कि इस हादसे में एक पुलिसकर्मी और महिला बाल बाल बचे हैं, लेकिन अभी पूरे मामले की जांच जारी है। साथ ही ग्रामीणों के द्वारा अब ठेका कर्मियों पर कार्रवाई करने की मांग तेज होने लगी है। तो SawaiMadhopur के बौली से खबर, बजरी लीज ठेकाकर्मियों और वाहन चालकों के बीच तनाव बढ़ा और एक ऐसा ही हादसा बजरी परिवहन करते समय ट्रैक्टर ने तेज गति में ट्रैक्टर को दौड़ाने के फेर में एक बाइक को अपनी चपेट में ले लिया, जिसमें एक पुलिसकर्मी और महिला बाल बाल बच गए।